पाँच मिनट बात करेंगे, इसके बाद शरी इसको अपने कारे करम को शुरू करेंगे, ठीक है? हम ये दो-चार बाते आप से जानला चाहते हैं, जो आप तरी लोग आते हो यहां से. पहले तो ये बताओ, आप लोग कहां कहां से आयो हो यहां? मैंने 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 में जो आप से बाते हो यहां? तो दिल्ली के बहर आपके इलाज का इतिजाम नहीं है? काth 60 मांगते हैं कहांसे लाएक काम गुराधबाद मादे यह एक और का पर पर इसको कहां reality नहीं इस नहीं है अज मुदेश्य जी निहीं इस करते हों लोग पता है कि सिकने को आई शृमया किसी का नहीं है । इसमें खड़िए किसी का नहीं है नहीं है पता भी है अब लगों को उसके बारे में? पता है? पोशीच करा किजी ने आयुश्मान को पैदाउट आने के लिए? नहीं होता है? मतलब भार जो दिल्ली के भार जो हस्पिताल बगारा है वो पूरी संतुस्टी नहीं देते हैं? पैसे का प्रब्लम है? प्राइबेट में आप जा रही सकते हो है? प्राइबेट में आप जा रही सकते हो है? अज आप तो दिल्ली में आये हो तो दिल्ली में जो सरकारी हस्पताल है उनमे तो आप जा सकते हो हैं बगार मेरे पास आई वे भी जा सकते हो तो उसके तो नहीं चाहिता है। आप लोगों पता है हमारे देश में जो है ना यह जो health का subject है विषय यह राज्य का विषय है Central Government इस पर कानून मी नहीं बना सकती आज की तारीक में और कोई राज्य में कोई कानून नहीं है जो आपको कोई अधिकार देता है पता है आप लोग को यह है कि आप जो बिमार हो गई हो ना इसके इलाज के लिए आपके पास कोई अधिकार नहीं है कि सरकार से कैसे को कि मेरा इलाज कराओ पता है आप आपको पूरे देश में किसी राज्ये ने कानून नहीं बनाया आपका आप किसी भी अदालत में नहीं ज तो आप लोग कानून का क्यों नहीं मांग करते हो कि एक कानून मना हो है लड़की हमारी यह देखिए लड़की हमें दाखर दे इसके वह टेस्ट नहीं है उनन पंथ लिग दिया पंथ में और डेड़ दे भी लड़की यहाल इतनी खराब है तो आप लोगों के लिए और आजकल क्योंकि सब लोगों को अवेरनेस हो गई है चारों तरफ से लोग आ रहे हैं बाहर आपका कोई इलाज होता नहीं है डंग से सारे दिली आ जाते हैं तो सारे बिस्तर भरे हुए हैं तो यह एक सीमा तक ही तो कर सकेंगे न और इसलिए बहुत सरे लोग आज यहां पर आये हुए हैं जिनको लास्ट टाइम मैंने बेजा था तो वहां आप वह बेज दूगा तो वहां बिस्तर नहीं है तो इसका जो मेरा आप लोगों को कहने हमें मूल अधिकार fundamental right दो health का सविधान में बदलाव करके और फिर एक पुरे देश के लिए न एक right to public health बनाओ है इस तरीके का आप लोग मांग करो एक एक पोस्कार लिग दो मोधी जी को कि बड़ी खुशी हुई है कि आप आ गए हो सरकार में लेकिन हम लोग जो है बिबा को फॉर्मेलिटी पूरी करनी पड़ेगी और उसके बाद यह एक सीमा है उसकी पांच लाग की अगर किसी का 6 लाग का इलाज हो तो क्या होगा फिर अलाज रुख जाएगा तो इसलिए आप सब लोगों को जो है ना मोधी जी को एक postcard लिखे भी postcard मिल जाते है डाखाने मे पता है postcard कित्रे लोगों को पता ही postcard भी होता है कोई राम की चीज़ तो मोधी जी को एक-एक postcard लिखो कि यह जो स्वास्त का अधिकार है यह हमारा भूल अधिकार बनना चाहिए और इसके ओपर देश में एक कानूर बनाना चाहिए ठीक है कितने लोग लिखेंगे चिटी postcard कित्रे लोग लिखेंगे है लिखो कुछ करो इस दी तो ऐसे ही भीड लगाते रहोगे आप यहापे और दुखी होते रहोगे ठीक है जलो